hi dosto, welcome है हमारे चैनल में आपका। मेरा नाम है ख्वाजा और आप देख रहे हैं Techno Khaja. तो दोस्तों, आपको अभी सेम प्रॉब्लम आ रही है तो इस वीडियो में सोल्यूशन मिल गया है। तो इस वीडियो को आप अगर पूरा देखेंगे तो आपको Dev C++ में आराम से आपका C++ जो प्रोग्राम है वो रन कर सकेंगे। तो आपको भी सेम प्रॉब्लम आ रही है तो iostream.h लगाने पर iostream.h such a file directory कुछ ऐसा no such a file directory कुछ ऐसा आपको शो हो रहा है एरर। तो इस इसमें आपको सोल्यूशन है वीडियो में, तो आप देखते रहिए। तो Dev C++ का आपको दिखाने जा रहा हूँ मैं, आप कैसे रन कर सकते हैं उस एरर को हटा के। तो इसको ओपन कर लेता हूँ मैं। तो हमारा यहाँ पर Dev C++ open हो गया। तो आप यहाँ देख सकते हैं, एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पर एक प्रोग्राम भी ले लिया। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये Dev C++ ही है। तो एग्जाम्पल के मैंने यहाँ पर एक प्रोग्राम ले लिया, ये है संडे मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे। यहाँ पर देखते देख सकते हैं sun is equal to one comma Monday is equal to two comma. तो इस तरह का प्रोग्राम है। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर दिखाने के लिए लिया हूँ मैं। तो ये प्रोग्राम यहाँ पर टर्बो C++ में भी यहाँ पर रन हो रहा है और डॉक्स बॉस में भी रन हो रहा है, दोनों में भी रन हो रहा है। और यहाँ पर Dev C++ में देखिए क्या एरर बता रहा है। सिंपल हम चलकर यहाँ पर कंपाइल करते हैं इसको। तो यहाँ से ये कंपाइल यहाँ पर प्रेस करते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर iostream.h पर एरर दिखा रहा है। तो यहाँ नीचे देख सकते हैं आप क्या कर रहा है, error iostream.h no such a file such file or directory compilation terminated. तो इस तरह का एरर दिखा रहा है, तो आपको भी दिखा रहा होगा। तो इस इसमें कुछ भी नहीं है, सिंपल है। आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ से सिंपल डॉट एच को यहाँ से निकाल देना है। और आप फिर एरर करेंगे तो फिर से आपको एरर आएगा। तो आपको बताऊंगा मैं और एक बार यहाँ पर एरर करके। तो यहाँ से ये एरर आने वाला है नेक्स्ट। तो आप यहाँ देख सकते हैं वाइड, यहाँ वाइड मेन, तो यहाँ पर आप दिख रहा है वाइड मेन पर एरर आ रहा है। तो आप यहाँ देख सकते हैं। तो ये वाइड मेन को हटा के यहाँ पर सिंपल आपको लिखना है, ये वाइट को हटा देना है। वाइट को हटा देने के बाद यहाँ पर सिंपल इंट डाल देना है आपको। तो यहाँ पर देख सकते हैं इंट, ये यहाँ पर वाइड यहाँ पर नहीं लेता है, इंट को ही लेता है सिर्फ। आपको इंट डालना है और आई स्ट्रीम का डॉट एच यहाँ पर हटा देना है। तो अभी भी ये प्रॉब्लम यहाँ पर रन नहीं होगा। तो एक बार आपको मैं रन करके दिखा दूंगा। तो यहाँ से मैं रन कर रहा हूँ तो ये एरर दिखाएगा अभी भी। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप। तो यहाँ पर आपको सी आउट का यहाँ पर ये आ रहा है, एरर आ रहा है। तो यहाँ से सिंपल आपको कुछ भी नहीं करना है। ये हेडर फाइल आपको दिख रहे होंगे तीन, और ये तीनों में डॉट एच है।
सॉरी दोनों में डॉट एच है, सिर्फ आपको ये दोनों सेम रखना है, सिर्फ iostream का डॉट एच आपको हटा देना है। और यहाँ पर हेडर फाइल के नीचे एक एंटर कर देना है और उसके एंटर के नीचे आपको simple using name using name space और सॉरी स्पेलिंग गलत हो गई, तो using name space S T D और सेमी कॉलम डाल देना है। तो यहाँ से आपका प्रोग्राम रेडी हो जाएगा। तो यहाँ से आपको देख सकते हैं हेडर फाइल के नीचे यहाँ पर देख सकते हैं using name space S T D और सेमी कॉलम डालना है। तो ये दोनों जो दोनों नीचे के हेडर फाइल दिख रहे हैं आपको, तो इसका डॉट एच रख देना है, बट सेमी कॉलम का डॉट एच हटा देना है। तो यहाँ से आपको सिंपल मैं रन करूँगा तो यहाँ से प्रोग्राम इजीली रन हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, मैं रन पर यहाँ पर क्लिक कर दिया हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर यहाँ पर रन हो गया। तो एंटर डे, तो यहाँ से हम वन पर क्लिक करेंगे, तो यहाँ से वन क्लिक करने के बाद एंटर करेंगे तो यहाँ पर आ गया संडे। तो यहाँ से एक और बार मैं दोबारा आपको दिखा कर रन कराता हूँ। तो यहाँ से आए, यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी एरर नहीं है। तो यहाँ पर सिंपल जाकर आपको कंपाइल एंड रन पर क्लिक करना है। तो थोड़ी देर में हमारा यहाँ पर ये देखिए रन हो गया। तो एंटर वन करे थे, अब एंटर टू करेंगे तो यहाँ पर आ गया मंडे। तो इस तरह का ये प्रोग्राम है। तो यहाँ पर पता चल गया होगा आपको कि प्रोग्राम यहाँ पर कैसे रन कर सकते हैं, कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप iostream का डॉट एच हटाना है। तो फर्स्ट फर्स्ट तो आपको iostream का डॉट एच हटाना है और सेकंड आपको हेडर फाइल के नीचे चाहे आपका जो भी प्रोग्राम हो, कोई सा भी प्रोग्राम है, उसको आपको डॉट एट डॉट एच हटा देना है। और कोई भी प्रोग्राम हो और उसके नीचे यहाँ पर आपको एस टी हेडर फाइल, जितने भी हेडर फाइल है उतने हेडर फाइल टाइप करके उसके नीचे यहाँ पर using name space S T D semicolon, तो इस हर एक प्रोग्राम के अंदर ये डालना है। अगर आपके प्रोग्राम के बाद में यहाँ पर वाइड मेन है, वाइड मेन है तो उसको हटाकर यहाँ पर इंट मेन ही लिखना है। तो जितने भी प्रोग्राम है आपको वाइड मेन आ रहा है तो उसको हटाकर यहाँ पर इंट मेन आपको डाल देना है, क्योंकि ये वाइड मेन यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं करता है, इसका फीचर ही ऐसा है। तो यहाँ पर आपको वाइड मेन से यहाँ पर इंट मेन कर देना है। और यहाँ पर डॉट एच का भी एक्सेप्ट नहीं करता तो उसको डॉट एच को हटा देना है। और बस इतना ही, और कुछ भी नहीं। और एक बात, अगर आपके प्रोग्राम में क्लियर स्क्रीन है तो कुछ इस तरह यहाँ पर लिखते हैं, कुछ एक एग्जांपल दिखाता हूँ मैं यहाँ से आपको लिख को। तो C L R S C R. तो इस तरह का लिखते हैं यहाँ पर क्लियर स्क्रीन। तो अगर ये भी आप लिखेंगे तो एरर दिखा देगा यहाँ पर। तो, तो यहाँ से ये भी आपको नहीं लिखना है। तो अगर आपके प्रोग्राम में क्लियर स्क्रीन है तो इसको भी आप हटा दीजिए और तब आपका रन हो जाएगा। कुछ भी नहीं है यहाँ पर आई स्ट्रीम का डॉट एच हटा देना है और हर प्रोग्राम में using name space S T D semicolon डाल देना है और जित वाइड मेन है तो उसको इंट मेन कर देना है। तो देख सकते हैं आप, इतना ही है, कुछ ज़्यादा नहीं। तो एक और बार आपको प्रोग्राम रन करके दिखाता हूँ। ज़्यादा कुछ नहीं है, आप देख सकते हैं सिंपल रन हो रहा है। तो यहाँ से मैं आपको फाइव क्लिक करके दिखाऊंगा, एंटर करें, यहाँ पर आ गया थर्सडे। तो इतना ज़्यादा यहाँ पर कुछ सोचने की बात नहीं, बस इतना सा ही है और आपको पता चल गया होगा। तो वीडियो यहाँ पर एंड करते हैं हम। तो दे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बस इतना ही। तो आपको पता चल गया, और अगर कुछ भी पता नहीं चल रहा है तो कमेंट में करिए, जो भी क्वेश्चन हो तो मैं उसका सोल्यूशन लेकर आऊँगा। तो Dev C++ में यहाँ पर इतना ही करना है, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो इसके फीचर्स अलग है। तो आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी एरर की। तो यहाँ पर वीडियो हम एंड कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए टेक के रिलेटेड और अर्निंग के रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फ्यूचर में आने वाले अपडेट सारे इसी चैनल पर आने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियोस देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करिए और हमारे भी चैनल को सब्सक्राइब करिए, और ऐसे ही नए नए वीडियोस देखने के लिए। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो अब तक के लिए बाय।